हेई गाज वेल्कमें टू रेल ग्यान सीरीज तो आज हम लोग डिसकेस करेंगे मेगा पजक्ट डी एफसी के बारे में और जानेंगे कि यह कितने किलमेटर का रूट कवर करती है यह किस किस स्टेट से होके गुजरती है इसके कुछ साइलेंट फीचर्स और करेंट लिए तो चलिए शुरू करते हैं आपको पता ही होगा कि देश में दो डी एफसी बन रही है एक इस्टेण डी एफसी एक वेस्टन डी एफसी और दोनों का जो मिटिंग पॉयंट है वो है दाद्री में EDFC और WDFC एक दुसरे को तर्च करती है तो आपको पता ही होगा कि य यह काम शुरू है और EDFC जो है वो वर्ल्ड गेंग द्वारा फंडेड है और अब की WBC जापान की कंपनी द्वारा फंड किया जा रहा है तो अब देख लेते हैं कि यह किस इस्टेट से होके गुजरती है तो यह EDFC आपके लुधियाना से डानकुनी मतलब लुधियाना से लेके डानकुनी तक इसका प्रजेक्ट है तो इसलिए पंजाब में यह 88 किलोमेटर के अरिया टच करती है हर्याना में 70 किलोमेटर और उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा किलोमेटर यह कवर करती है जो की 1058 किलोमेटर वहीं बिहार में 249 km, जारकन में 196 km, वेस्ट वेंगल में 203 km के अरिया यह कवर करती है और अगर टोटल किलोमेटर की बात कर लें तो यह 1856 km का टोटल प्रजेक्ट है और आप अगर देखो कि इसमें जो मेजर हिस्टेशन किस किस से होके गुजरती है तो है डानकुनी, अंडाल, गोमो, सोननगर, गंज ख्वाजा, मोगल सराई, जोनातफूर, नैनी, चौकी, प्रेमपूर, भावपूर, टुंडला, दाउद खान, कुर्जा, कालानौर, राजपूरा, सिरहिंद, इस तरह से आपको अलग अलोग स्टेशन देखने को मिलेंगे और वही ये टोटल 6 स्टेट को कवर करती है, अगर बात करें EDFC की फीचर्स के बारे में, तो EDFC दो सेग्मेन में बटा हुआ है, एक तो 1409 किलोमेटर के अरिया जो के डानकुनी से कुर्जा तक, मतलब वेस्ट वेंगोल के डानकुनी से लेगे कुर्जा, उत्तर प्रतेश अरिया है, उसमें डवल ट्रेक बिचाय जाएगा, मतलब एक अप एक डाउन लाइन बिचाय जाएगा, वही 447 किलोमेटर का जो एरिया है, कुर्जा से लेके लोधियाना तक, वो सिंगल लाइन का होगा, उसमें बिचाय जाएगा, तो अगर बात करें इसके ट्राफिक के बारे में, तो नोर्थ इंडिया को सबसे जादा इसमें प्रफिट होगा, क्योंकि नोर्थ इंडिया का जो दिल्ली, हरियाना, पंजाब का पार्ट है, उसमें जितना भी पावर प्लाइन लेगे होए है, थर्मा पावर प्लाइन उसके लिए जो कोल की आ सकता होती है, वो इस्टन पार्ट से आती है, जैसे कि छारकन हो गया, चापटीसकर हो गया, उरिसा हो गया, वहाँ से हो गया आती है, तो यहाँ पर अगर नया ट्रेक बनता है, तो उसकी सप्लाई बहुत ही स्पीड होगी और टाइमली होगी, और अगर बात करें डाउन लाइन की, तो और फ्रांड है इस्टन पार्ट में उसको लाइम इस्टोन राइस्टान से बेजे जाएंगे और भी बहुत सारे गुर्स का ट्रांस्पोरेशन होगा जैसे कि फूट ग्रेन सॉल्ट एटीसी तो अगर बात करें कि अब लाइन की तो दुझेर 21 के टार्गेट में एक सोलो मिल के टोटल प्रजेक्ट है जो डबल लाइन है और उस पर जी ओईची का जो इलेक्टिफिकेशन होगा वह 20-25 किलोवल्ट ट्रेक्शन होगा और यह जवाल नाल नहरू पोर्ट से रेवारी से होते हुए दादरी को इस्टन डेलिकेटर फराइट को टच करेगी तो चलिए आ और फिर गुजरत के पीपावव पोट्ट मुंदरा पोट्ट कंडाला पोट्ट यह सपोर्ट में जो आइसव कंटेनर का इंपोर्ड और एक्सपोर्ट होता है उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए इसको निर्मान किया जा रहा है ताकि वो देश की विमन पार्ट तक यह हम इस्टील और सिमेंट आ जाते है वेस्टन डेडिकेटट फ्राइट करेड़ोर एंड इस्टेट तो यह पार होती है हर्याना से राजस्थान से गुजराथ से महाराश्टा से ओत्रवदे से यह पांच स्टेट से होकी गुजरती है तो सबसे ज़्यादा जो विस्तार है वह है तो आजस्थान का 567 किलोमेटर वह हर्याना के 177 किलोमेटर है गुजराथ महाराश्ट का 170 किलोमेटर है और उत्तर-प्रदेश का सबसे कम है 18 किलोमेटर वह टोटल पांच से होगी गुजरती है आपको पताई होगा है कि हाली में पालनपूर से बोटाद तक इलेक्ट्रिक डवल स्टेक कंटेनर ट्रेंड चलाया गया है जो कि वेस्टें डेलवे द्वारा चलाया गया है और वो डीफ सी को आगे जाके पालनपूर में जोडती है मैं इस पर भी एक वीडियो बना चुका हूं अगर आपको वीड 2021 अभी रखा गिया है बट इसके डिफेंट डिफेंट पार्ट अभी बनके कुछ रेडि हो चुके हैं और कुछ 2020 में ही कॉम्प्लिट होने वाले हैं तो रेवारे से मादार की बीच 306 किलमेटर के एडिया जो है वो डिसम्बर 2019 में ही बनके रेडि हो चुका है और उसमें क रेने चलने परार्म हो चुके हैं डिफेंट डिफेंट सेक्षन के लिए डिफेंट डिफेंट टार्गेट डेट रखा गिया है क्योंकि यहां अलग अलग कॉंट्रेक्टर काम पर लगे हैं सारे सेक्षन का टार्गेट डेट आपको यहां पर मिल जाएगा आप यहां पर इस image में देख सकते हो तो ये lockdown के वज़े से थोड़ा extend हो सकता है बट ये 2021 या 22 तक बनके ready हो जाएगा तो इमेद ये वीडियो आपको पसंद आगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ इस चैनल हो तो कमेंट कर सकते हैं हम आपके कमेंट के जल्दी reply देंगे धन्यवाद